न्यूजिलांड के क्राइस चर्च में शुक्रवार को दो बड़े मज़िदों में गोली बारी हुई इस हमले में 27 लोगों की मौत हुई और वहीं कई लोग घायल हो गए आपको बतानें कि जिस वक्त गोली बारी हुई उस वक्त बांगलेदेश के क्रिकेट टीम मज़िद प पर कहा कि उनकी पूरी टीम इस समय सुरक्षत है आप हमें दौाओं में याद रखें बता दें कि गोली बारी के बाद न्यूजिलांड और बांगलेदेश के बीच होने वाले तीसरे टेस्ट माच को रद कर दिया गया है इसकी जानकारी न्यूजिलांड क्रिकेट टीम के प्रवक्ता न दी है वहीं कदिकारी ने बताया कि अभी खेल के प्रती कोई विचार नहीं है ये हमला भी सबसे बड़ी चंता का विशह है कि लाडियों को भी कुछ समय देना चाहिए